प्रिय दर्शकों नमस्कार, आइए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार। SAIL Rourkela Steel Plant द्वारा दो चालू फर्नेसों में से एक दिवस से सर्वाधिक हॉट मेटल उत्पादन दर्ज। SAIL Rourkela Steel Plant में साल भर के प्रशिक्षण के लिए 225 स्नातक तकनीशियन एवं ट्रेड अप्रेंटिस प्रशिक्षार्थी शामिल। और SAIL Rourkela Steel Plant के ठेका श्रमिकों के लिए निवारक स्वास्थ्य जांच शिविर का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। SAIL Rourkela Steel Plant RSP ने ब्लास्ट फर्नेस के संचालन से एक दिन में हॉट मेटल उत्पादन का नया रिकॉर्ड दर्ज किया। स्टील प्लांट ने 11 सितंबर 2024 को 13,375 टन हॉट मेटल का उत्पादन करके यह उपलब्धि हासिल की, जिससे 15 अगस्त 2024 को दर्ज किए गए 13,256 टन के पिछले सर्वश्रेष्ठ उत्पादन को पार कर लिया। उल्लेखनीय है कि RSP ने ब्लास्ट फर्नेस हैश चार को बंद कर दिया और वर्तमान में केवल दो ब्लास्ट फर्नेस अर्थात बीएफ हैश एक और बीएफ हैश पाँच का संचालन कर रहा है। बीएफ हैश पाँच ने 11 सितंबर को 10,105 टन उत्पादन करके स्थापना के बाद से तीसरी बार 10,000 टन हॉट मेटल उत्पादन का आंकड़ा भी पार कर लिया। फर्नेसों का प्रदर्शन इसलिए अधिक महत्वपूर्ण है क्योंकि बीएफ के लिए चुनौतीपूर्ण माने जाने वाले मानसून के दौरान रिकॉर्ड हासिल किए गए हैं। 12 सितंबर 2024 को RSP के निर्देशक प्रभारी श्री अतनु भौमिक ने ब्लास्ट फर्नेस 5 का दौरा किया और विभाग के साथ साथ उनकी संबद्ध इकाइयों को बधाई दी। उनके साथ कार्यपालक निर्देशक मानव संसाधन तथा अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निर्देशक परियोजना श्री तरुण मिश्रा, कार्यपालक निर्देशक खान श्री आलोक वर्मा, कार्यपालक निर्देशक वित्त एवं लेखा श्री ए के बेहुरिया, मुख्य महाप्रबंधक सामग्री प्रबंधक तथा अतिरिक्त प्रभार कार्यपालक निर्देशक सामग्री प्रबंधक श्री अनिल कुमार और RSP के कई अन्य मुख्य महाप्रबंधक एवं वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे।
ब्लास्ट फर्नेस टीम को बधाई देते हुए श्री भौमिक ने सभी संबद्ध विभागों और सेवा प्रदाताओं के प्रयासों की सराहना की। उन्होंने कहा, आइए हम जो भी करें उसमें अपने मूल्यों का जोड़ें और सही तरीके से सही काम करना सुनिश्चित करें, जो स्वचालित रूप से अच्छे परिणामों में तब्दील होगा। उन्होंने सर्वोत्तम रखरखाव और संचालन प्रक्रियाओं का पालन करके फर्नेसों के स्वास्थ्य को बनाए रखने पर भी जोर दिया। डीआईसी ने रिकॉर्ड हासिल करने के लिए ब्लास्ट फर्नेस और सहायक विभागों के कर्मी समूह को गुलदस्ते और मिठाई दी। सभी कार्यपालक निदेशक ने निदेशक प्रभारी के साथ मिलकर ब्लास्ट फर्नेस और संबंधित विभागों को इस उपलब्धि के लिए बधाई दी और उत्पादन को बेहतर बनाने के लिए हर संभव सहायता और सहयोग प्रदान करने का आश्वासन भी दिया। इस अवसर पर बी एफ एस पाँच के वरिष्ठ अधिकारियों ने भी बात की और इस गति को बनाए रखने के लिए सामूहिक संकल्प को दोहराया। मुख्य महाप्रबंधक बी एफ श्री सुमित कुमार ने सहयोगी एजेंसियों को उनके समन्वित प्रयासों के लिए और शीर्ष प्रबंधन को उनके निरंतर समर्थन के लिए धन्यवाद दिया। यह उपलब्धि sinter plant, raw material handling plant, coke oven, traffic और raw material, captive power plant, oxygen plant, production planning and control विभाग और अनुसंधान एवं नियंत्रण प्रयोगशाला जैसे सभी संबंधित विभागों के एकीकृत टीम प्रयास, कच्चे माल की गुणवत्तापूर्ण आपूर्ति और सबसे बढ़कर ब्लास्ट फर्नेस कर्मी समूह के दृढ़ प्रयासों के कारण हासिल की गई। SAIL Rourkela steel plant RSP में 1961-1973 के प्रशिक्षुता अधिनियम के प्रावधानों के अनुसार एक साल के प्रशिक्षण के लिए 225 स्नातक तकनीशियन ट्रेड अप्रेंटिस प्रशिक्षुओं के एक बैच को शामिल किया गया। उनके लिए तीन दिवसीय इंडक्शन वर्कशॉप 12 सितंबर से गोपबंधु ऑडिटोरियम में प्रारंभ की गई है। मुख्य महाप्रबंधक H R L N D Sushri Rajyashree Banerjee ने उद्घाटन समारोह की अध्यक्षता की। प्रशिक्षुओं को संबोधित करते हुए सुश्री बनर्जी ने राष्ट्र निर्माण में RSP के महत्व और सरकार की कौशल भारत पहल में इसके आधार योगदान पर प्रकाश डाला। उन्होंने सभी से अत्यधिक सुरक्षा के साथ अपनी तकनीकी ज्ञान को बढ़ाने के अवसर पर सर्वोत्तम उपयोग करने का आग्रह किया। तीन दिवसीय प्रेरणा कार्यक्रम के दौरान प्रशिक्षुओं को SAIL और RSP सुरक्षा पहलुओं, गैस सुरक्षा, अग्नि सुरक्षा और विद्युत सुरक्षा, स्वास्थ्य युक्तियों के साथ साथ कच्चे माल से लेकर तैयार उत्पाद तक की संपूर्ण एकीकृत इस्पात बनाने की प्रक्रिया पर संक्षिप्त जानकारी दी जाएगी। सत्र के दौरान ऑडियो विजुअल भी दिखाए गए। सहायक महाप्रबंधक L N D Shri Sampat Mishra ने सभा का स्वागत किया। कार्यक्रम का संचालन उप प्रबंधक एच आर डी श्री एस के शुक्ला द्वारा किया गया। कार्यक्रम का उद्देश्य सरकार के कौशल भारत मिशन के साथ तालमेल बिठाते हुए व्यावसायिक शिक्षा और कौशल विकास को बढ़ावा देना है। प्रशिक्षुता के अवसर प्रदान कर RSP का लक्ष्य युवा व्यक्तियों को उनके चुने हुए ट्रेडों में उत्कृष्टता प्राप्त करने के लिए आवश्यक ज्ञान और विशेषज्ञता से लैस करना है। SAIL Rourkela steel plant RSP के नगर इंजीनियरिंग, नगर सेवा, उद्यान कृषि और चिकित्सा एवं स्वास्थ्य सेवा विभाग में कार्यरत छिहत्तर ठेका श्रमिक 10 सितंबर 2024 को नगर इंजीनियरिंग सम्मेलन कक्ष में आयोजित निवारक स्वास्थ्य जांच शिविर से लाभान्वित हुए। शिविर का आयोजन एचआर कॉन्ट्रैक्ट लेबर सेल द्वारा ईएसआई मॉडल अस्पताल की मदद से किया गया था। ईएसआई कॉरपोरेशन के डॉक्टरों और तकनीशियनों ने स्वास्थ्य जांच गतिविधियों का संचालन किया। उल्लेखनीय है कि स्वास्थ्य जांच शिविर केवल 40 से ऊपर आयु वर्ग के ठेका श्रमिकों के लिए आयोजित किया गया था। बीमारियों के प्रभाव का पता लगाने और उनकी रोकथाम तथा जनशक्ति के सर्वोत्तम प्रदर्शन के लिए स्वस्थ और फिट रखने में मदद करने के लिए बॉडी मास इंडेक्स, ऊंचाई, वजन, हीमोग्लोबिन, रक्तचाप, रैंडम ब्लड शुगर, ग्रुपिंग और सामान्य जांच जैसे श्रवण और नाड़ी दर आदि जैसे विभिन्न परीक्षण के लिए किए गए। श्रमिकों को एक सर्वेक्षण फॉर्म फॉर्म प्रदान किया गया और प्रतिक्रियाओं के आधार पर श्रमिकों को आगे की जांच पर उपचार के लिए ईएसआई अस्पताल में भी भेजा गया। कार्यक्रम का संचालन वरिष्ठ प्रबंधक एचआर सीएलसी श्री राजीव मुखर्जी और सीएलसी कर्मी समूह द्वारा किया गया। आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त होता है। नमस्कार।